Subscribe कीजिए अपने singer bhaiya चैनल को और नए अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
स्वागत है आप सबके अपने चैनल singer bhaiya में। मैं आपका भाई ranjan rishabh. दोस्तों, भाइयों, मित्रों, आज जिस टॉपिक पे मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ ये हर लोग का सवाल है, संगीत। जो लोग संगीत सीखने के बारे में सोच रहे हैं या कुछ दिनों से सीख रहे हैं, उन सभी का ये सवाल होता है। और मेरे से डायरेक्ट फोन करके लोग पूछते हैं, कमेंट करके भी पूछते हैं कि भैया संगीत मैं कितने दिन में सीख जाऊंगा, कितने दिन सीखना चाहिए। वो जहां सीखते होंगे किसी गुरुजी के पास, उनसे भी पूछने की कोशिश करते होंगे कि गुरुजी मैं कितने दिन में सीख जाऊंगा। कोई भी जब शुरू आदमी करता है तो पूछता है भैया हम कितने दिन में सीख जाएंगे। ये बहुत बड़ा सवाल है और काफी लोग पूछते हैं। लोग यही कहेंगे कि भाई सीखना संगीत का कोई लिमिट नहीं है, आप सीखते रहिए सीखते रहिए। नहीं, एक तो टाइमिंग बता दो भाई, कितना दिन में वो सीख जाएगा। ऐसे लोग उलझ जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं दोस्तों आप सबको यही बताऊंगा कि संगीत कितने दिन में आदमी सीख सकता है, कितने दिन सीखना चाहिए कि आप एक अच्छा सिंगर बन जाएं, अच्छे अच्छा गाने लगे, कितना दिन। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं, जानते हैं। शुरू करने से पहले मैं वही एक रिक्वेस्ट आप सबसे फिर से करना चाहूंगा कि जो लोग नए हैं, आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, नीचे लाल रंग का बटन है उसको दबा करके, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा इस चीज से रिलेटेड, किसी भी ये संगीत से हर चीज की मैं जानकारी आपको बताते रहता हूं, तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, आप देख पाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, आज के मुद्दे पे बात करते हैं। देखिए भाई बंधुओं, संगीत सीखने का जो टाइमिंग डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार के सिंगर बनना चाहते हैं। दो तरह के लोग सिंगर बनते हैं, बस दो तरह के। एक तो क्लासिकल शास्त्रीय संगीत, वो शास्त्रीय गायन करेंगे सिर्फ और सिर्फ शास्त्रीय। और दूसरा जो जिसमें सारे चीजें आ जाती हैं, फिल्मी गीत, लोकगीत, पंजाबी, जितने भी मैंने सारा चीज। तो आपको क्या करना है, आपको क्लासिकल शास्त्रीय सिर्फ और सिर्फ शास्त्रीय सीखना है, गाना है, या आप प्लेबैक सिंगर बनना चाहते हैं, फिल्मों में गाना चाहते हैं, लोकगीत गाना चाहते हैं, एल्बम वगैरह करना चाहते हैं, ये डिपेंड करता है। तो देखिए, शास्त्रीय संगीत जो है हमारा भारतीय शास्त्रीय संगीत, क्लासिकल म्यूजिक, इसका अंत नहीं है, इसका कोई लिमिट नहीं है। हमारा जिंदगी क्या, एक जिंदगी नहीं, आ, मतलब हमारा सौ जिंदगी भी उसमें मैं लगा दूं तब भी वो पूरा नहीं होगा, इतना लंबा है प्रोसेस। तो ये कौन करता है? अधिकतर घराने को, घराने के लोग, जिनके घराने में दादा परदादा सबको ही वही किया है, सिखाया सीखा शास्त्रीय, वो लोग ये काम करते हैं। वैसे लोग ज्यादा करते हैं, बाहरी भी करते हैं, ये कोई जरूरी नहीं है, लेकिन ज्यादा वही लोग करते हैं जिनके घर में ही पहले से है, खानदानी है, वो लोग। बाहरी लोग करते हैं, कम करते हैं।
तो इसका आप शास्त्रीय संगीत सीखिएगा तो इसका लिमिट कम से कम आप जब छः सात साल आठ साल सीखिएगा तब जाके आप कुछ हद तक अच्छा गाने लायक होइएगा। ये सच्चाई है, क्योंकि राग सिर्फ और सिर्फ उसमें रागों का गायन होता है, उसको गाया जाता है, उसका चलन अलग अलग प्रकार के, तो वो करने में बहुत मेहनत और बहुत समय लगता है। ये बहुत बड़ी चीज है शास्त्रीय गायन, ये कोई साधारण चीज आसान चीज नहीं है, बहुत बड़ी चीज है, सबके बस की चीज नहीं है, मैं यही बोलूंगा। तो ये करने के लिए कम से कम आपको छह सात साल आठ साल जितना समय आप दीजिएगा तब जाके आप कुछ हद तक गाइएगा अच्छा, नहीं तो दस साल पंद्रह साल बीस साल तीस साल लोग बूढ़े हो जाते हैं सीखते सीखते, तब जाके अच्छा गाते हैं। इसका कोई लिमिट नहीं है। अब दूसरी बात, भाव संगीत, लाइट संगीत जिसको बोला जाता है, इसमें गाने, लोकगीत, फिल्मी गीत, पंजाबी, हरियाणवी, जितने भी गाने, सारे गाने आते हैं। तो इसके लिए मैं जो टाइमिंग आपको बताने जा रहा हूं ये सही होगा, मिनिमम तीन से चार साल, इसको याद रखिएगा, मिनिमम तीन से चार साल, वो भी अगर अच्छे गुरु हों जो कि शास्त्रीय और लाइट सबका ज्ञान रखते हो, तब तीन से चार साल अगर आप सीखते हैं अच्छा से शास्त्रीय सहित, ये नहीं कि आप सिर्फ लाइट ना गाना, सिर्फ गाना नहीं भाई मेरे, उसमें भी शास्त्रीय संगीत सीखना जरूरी है हर चीज जानने के लिए। दोनों लेकर के आप चलते हैं अच्छा से, कोई अच्छा गुरु मिल गया सिखा रहा है, तब आप तीन से चार साल, मैक्सिमम पांच साल, यानी कि चार साल तक अच्छा है, उतना दिन अगर आप सीख लेते हैं तो आप कोई भी गाना, दुनिया का कोई भी गाना गा सकते हैं, ये मेरा गारंटी है, अगर अच्छा गुरु हो तब, और नहीं तो कुछ नहीं होने वाला है। क्योंकि कोई भी गाना जब हम गाते हैं तो वो किसी न किसी ताल में रहता है। भाई मेरे, ताल जानना है ना, आप क्लासिकल जब तक शास्त्रीय संगीत नहीं सीखिएगा तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये कौन से ताल में है, कौन सा सुर है इस गाने का। कई रागों को मिला करके उसका लक्षण लेकर के एक गाना बनाया जाता है, ताल के प्रकार अलग अलग होते हैं, तो थोड़ा बहुत तो जानना जरूरी है, नहीं तो आप अच्छा गायक नहीं बन पाइएगा। नहीं तो बहुत से ऐसे लोग हैं जो बिना सीखे बिल्कुल कुछ नहीं जानते हैं, संगीत का ए बी सी डी तक भी नहीं जानते हैं, गा रहे हैं गा रहे हैं, हिट भी हुए हैं बहुत से सिंगर, तो मजा नहीं आएगा दोस्तों। इसलिए मैं बताऊंगा कि आप कुछ दिन सीख सकते हैं, संगीत सीखिए, शास्त्रीय और लाइट दोनों जहां चलता हो क्लासेस वहीं, और सीख करके आप अच्छा सिंगर बन सकते हैं। तीन से चार साल सीखना पड़ेगा, और नहीं तो ऐसे जो गाते हैं गाते रहिए, उसका कोई मायने नहीं है। और यही बातें थी। बहुत से क्वेश्चन ऐसे आ रहे थे कि भैया कितने दिन संगीत में मैं सीख जाऊंगा, ये लोग पूछते हैं, हमेशा पूछते हैं, इसलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक अच्छे से जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।